आज मैं आपको ये थाल पोस्ट बनाने जारी हूँ इसको पहले भी वीडियो बताया हुआ है इसमें कि मैंने इसको कैसे बनाया है लेकिन आज मैं फूल-प्रोझेस आपको इस्टेप बाय स्टेप बताने जारी हूँ कि इसको कैसे पुड़ा बनाएंगे यह टोटल 38 इंचेज की थालपोस है अब इसे एडिया रख के रूप में भी यूज कर सकते हैं और इसे आप टेबल के रूप में यूज कर सकते हैं राउंड टेबल पर डाल सकते हैं बीच में शो की जगह भी आप सोफा के उपर भी डाल दे तो बहुत सुंदर लगेगी और बहुत ही शुनलगता है बहुत इजी है अगर दिन में दो घंटे बैठेंगे रोज तो मैरी सही तीन से चार दिन में अरामसे बन uh 3-4 दिन रेत मैं सकता में मेरे सूर्टाAyasai तो कैषिफभी है कैलों कैसे कोई स्पीट कंशना ना होती है उसी साब से भी जल्दी बन जाती है तो चलिए मैं इसका फुल प्रोसेस आपको बताना सुरू करती हूँ कि कैसे बना है यह मैं इसमें तीन अलग-अलग कलर यूज कर रही हूँ एक तो पिंक है मेरे पास फोड़ी बची हुई ये दो बोले बची हुए है और ये यलो एक है और ब्लू मेरे पास जाजा है तो मैं बेस ब्लू का बनाऊंगी ताकि आउटलाइन में जाड़ा उल लगती है मैंने उसमें भी पहले आपको बताया हुआ है तो चलिए स्टार्ट करते हैं तो पहले बेस मुझे ब्लू से बनाना है तो मैं ब्लू स्टार्ट करूँगी 4.50 mm की क्रोशे ली है मैंने और अब मैं 6 चेन बनाऊंगी इसके लिए 6 चेन से मैं स्टार्ट करूँगी 1, 2, 3, 4, 5, and 6 6 चेन लेके और मैं स्टार्ट से लाश्ट वाली पर बंद कर देंगे लेके राउंड बन जागी हमारी अब इस राउंड में हमने पहले तीन चेन ले लेंगे 1, 2, 3, तीन लेके उसके बाद इसी में हमने 6 पॉप स्टिच ले लेनी है 1, 2, 3, 4, हम चार बार ले रहे हैं आप चाहें तो 5 या 6 आपको मोटी चाहिए तो आप इसे ज़्यादा भी ले सकते हैं और इसे बंद करके फिर दो चेन लेंगे 1, 2 और फिर इसी में एक और पॉफ ले लेंगे छे पॉफ हम ऐसे ही बना लेंगे दो दो चेन की गैप में बना के तीन और ये चार आप चाहें तो 5 या 6 जितनी भी ले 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 शकते हैं ऐसे हम छे पॉफ बना लेते हैं अब उसके बाद दो चेन लेके इसे लास्ट वाली इसमें जॉइंट कर लेंगे अब फिर ये चेन खीचके इस धागे को काट देंगे और अब हम दूसरा कलर लगाएंगे ये ब्लू धागे को कट करके अब हमने दूसरा कलर पिंक लगाया है पहले हम पिंक कलर लगाएंगे उसके बाद में यलो लगाऊंगी अब यह लगा के हम अपने थें चेन ले ले लेना है 1,2,3 तीन चें लेना अब इस्सी में हमने एखल में जो दो चेन बनाई थी इसमें हमने दो-दो पफ ले ले लेना है 1, 2, 3, 4 Charter की मैं ले रहे हूँ आप चाहें तो मोटा भी ले सकते हैं 1, 2, 2 chain की gap तेंगे और फिर 1, 2, 3, 4 और फिर यह कर लेंगे फिर 2 chain की gap देखे नेक्स्ट वाली होल में ऐसे ही 2, 2 puff हम बनाते जाएंगे हर एक होल में हम 2, 2 puff बना के complete कर लेंगे यह हमने इसमें 12 puff stitches में हो गई है अब यह last की 2 chain लेके हम यह last वाली इससे जहां से हमने बंद किया था जॉइंट किया था वहां से हम इसे बंद कर लेंगे शेम वैसे ही जैसे पहले बंद किया था और यह लेके दागा काट लेंगे और अब यहां पे हम येलो कलर लगा लेंगे यह हमारी पिंक की हो गई अब हम येलो कलर लगाएंगे येलो कलर लगा लिए हमने ये बीच वाले गैप में हम येलो कलर लगाएंगे और गैप में ही लगाके अब हम तीन चेन लेके फिर इसमें भी हम सेम वैसे ही करेंगे जैसे हमने पिंक किया है एक में दो दो लेंगे और ये बंद किया और फिर दो चेन लेके इसमें हमने फिर एक दो तीन चार ये हमने एक में से दो लिया ऐसे ही ये हर एक में हम लेते जाएंगे दो-दो चेन की गैप लेके फिर नेक्स वैले में भी हम ऐसे ही ही इसमें भी सेम ऐसे ही है ये तो ही हमारा पुरा बारत हो गया हुए अब चॉबीस हो जाएगा ये फो जाएगा ये это nic पुछ ने इसमें 24 पफ बना लिया तू अब दो चेन लेकर लाश्ट वाले पे जहां से हमने जॉइंट किया था वहां पे हम इसलिपिश्टिश से बंद कर लेंगे और यह धागा कीज़के फिर अब हमें ब्लू धागा लगाना है अब यहां से हम ब्लू धागा लगाएंगे अब मुझे यह थोड़ा सा लूज लग रहा है तो मैं इसे और ओन थोड़ी पतली है ज्यादा क्योंकि यह जो मैंने बनाई थी यह थोड़ी मोटी थी तो मैं इसे 4 mm के ग्रोशिय से कर ले रही हूं क्योंकि ज्यादा लूज भी अच्छी नहीं लगती है तो मैं इसे 4 mm के ग्रोशिय से यहां से लगा ले रही हूं तो यहां से अब मैं ब्लू धागा लगाऊंगी ऐसे ब्लू धागा लगाया इसको यल्लो कलर को अंदर करके और गठान बांद लिए अब हम ब्लू धागे में अब हम क्या करेंगे इसमें हर एक में हम एक एक पफ लेंगे तीन चेन ले लिया और और बीच में दो दो की चेन लेती जाएंगे 1 2 3 4 ब्लू पर 2 पीचे हाएंगे 2 2 पीचे हाएंगे और फिर नेक्स पार ले पे बिलू एक के किल ना बन कि पूरी पूरी कर लेंगे एक पूरी पॉफ लेगे यहर एक में हमने एक करके कम्प्लीट कर लिया है फिर लाष्ट में दो चेन लेकर लाष्ट वाली पे जहां से यह बंद किया था वहां से लेके हम इसे बंद कर लेना यह चेन लेकर दागा कट करके फिर हम पिंक धागा लगा के तीन चेन ले लिया हमने और अब हम इसमें यह पफ लेंगे फिर दो चेन फिर इसी में दो ले लेंगे अब यह हमारा हर एक में हम ऐसे ही दो-दो जैसे इस लाइन मिली थी वैसे ही ले लेंगे हर एक में हम दो-दो पफ ले लेंगे वापस है हर एक दो-दो चेन के स्पेस में हम दो यह ले लेंगे और बीच में दो चेन का स्पेस जैसे देते हैं पैसे ही देंगे और हर एक में यह दो-दो ऐसे लेके हम पुरी लाइन कम्प्लीट करेंगे हर एक में यह दो-दो लेके आप ये लास्ट वाले इसमें बी हम आघा हैं लास्ट में हम दो पूरा ले लेंगे फोर दो पपिश्टिश लेके लास्ट वले चेह से हम इसे इस्लिपिश्टिश बंद कर लेंगे फिर ये धागा लगाएंगे यह देखिए किते सुन्दर बन गई अब हम इसमें तीन चेह लेंगे तीन चेह लेके वान टू थ्री और पॉफ लेंगे वान टू थ्री और यह फूर पॉफ लिया और तीन चेन लेंगे वान टू एंद त्री और फिर नेक्स्ट वाले में हर एक में अब हम एक एक पफ बीच में तीन चेन की गड़ पे लेते जाएंगे वान टू थ्री फूर फिर से तीन चेन लेंगे तू थ्री तसे हम यह करके यह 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 लाइन कंप्लीट कर लेते हैं एक पुडी तीन-चेन की गड़ में रावावश को धाद्वाश्य और पूरी लाइन ले लेंगे, एक एक पॉफ लेंगे, हर एक दो जैन की स्पेस में, एक एक पॉफ लेंगे, और तीन चेन की गैप देंगे बीच में, हमारा यलो कलर लाश्ट में हो गया है, अब ये तीन चेन लेके, इसमें हमने पूरे में तीन चेन ली है, ये बस ध्यान रख वह जाएगी वही तिके अब हम ब्लू कलर से सुरू करेंगे उसमें यह पर्फ सबीर में चाहिए इस बाद का ध्यान रखना है कि आयों हमें हमें इस ख्रलत करेंगे यहांसे निकाल हम ब्लू दादा लगाएंगे ब्लू धागे से डिजाइन फिर शुरू करेंगे उसके बाद ऊपर हमें पैसी बनती है यह हमारी टोटल 48 पफ है जिसमें हमारी 24 यह ऐसी वाली यह वाली लाइन चेहने यह 24 बन जाएगी तो हमें अब यह शुरू करनी है डिजाइन ने तो इसके बाद वान चेहन लेंगे और यह नेक्स वाले होल में हम दो पफ लेंगे वान तू ट्री पूर एक पफ ले लिया दो चेहन बीच में पफ के बीच में दो चेहन की गेप तो मस्ट रहती है तो वो हमें लेना ही लेना है वान टू थ्री और फूर अब हमें वन चेहन लेनी है और इसमें से फिर हमें वन डबल क्रोशिया और फिर यह वन डबल क्रोशिया टू डबल क्रोशिया लेके वन चेहन और फिर नेक्स में हम वही पफ ले लेंगे तो वान 1, 2, 3, 4 2 chain with lip of layering 1, 2, 3, 4 में यह एक चेंज पर रबाने को करें अगर आपको लग रहा है तो आप इसमें 3 चेंज की बज़ाए 2 चेंज भी ले सकते हैं अगर लूज लगे तो और ऊपर यह एक चेंज यह करके उसके बाद हमें यह बढ़ाते जाना है बीच का जो एक एक चेन हमने दिया है डबल क्रोशिया के दोनों तरफ से वो एक chain दो लाइन के बाद दो chain फिब उसके बाद तीन chain ऐसे ही करके बस ये बढ़ता चला जा गई है ये देखे मैं आपको दिखा देखे इसमें बस ऐसे ही हमें इसको बढ़ाते जाना है जब तक हमारा ये दूसरी design सुरू नहीं हो जाती तब तक हमने ऐसे ही इसे बढ़ा कर लेते हैं फिर ये लाइन कंप्लीट होगी हमारा दिखे पेर्स में था तो हमारा अब लाश्ट में आके हमने ये वन चेन ले लेनी है और फिर इसमें एक पाफ बना लेनी है वान कि तू आप प्र पर चार्चार की बना रही है आपको विर ज्यादा मोटा चाहिए तो कि पांच याश्री की भी बना सकते हैं और ये फिर से एक और ले लेंगे 1 2 3 4 अब फिर ये वन चेन लेके यहां पे हमने वन चेन के गैप की कि तो ये वन चेन लेके और यहां वान तू थी थर्ड चेन पे प्ली पिश्टूश से बंद कर लेंगे ऊपर फिट वन तू तू थी चेन लेके और इससे सेकेंड वाले पर जहां डबल क्रोशिया है उसके ऊपर फिर ये एक डबल क्रोशिया ले लेंगे फिर वन चेन चुकि ये थोड़ा सा मुझे ये लग रहा है तो मैं दो दो लाइन ए एसके बाद एसके बीच में 2 घुम बस यह बीच वाला परसन अभी उतना ही बनता जायगा और एक उतना ही बनता जाय गार सबिसक्रेण बना लिए दो चेंड दिया फिर बनाएंगे जैसे इसमें दो यह है वैसे वान कि तू त्री फोर फिर बन चेंड और फिर इसके उपर डबल क्रोश्य के उपर डबल क्रोश्या बनाते चले जाएंगे फिर वन चेंड और फिर यही हमें रिपीट करके चलो जाना है दो लाइन हम इसकी कंप्लीट करके उसके बाद दो लाइन के बाद हम यह पिंक लगाएंगे फिर गेलो लगाएंगे आपके पास जो भी कलरों कोई भी कलर लगा सकते हैं और कितने भी कलर में आप बना सकते हैं अब चार पांच कलर मिक्स करेके बना लें और चार-फांई लेके 2 डू लेक्ट लेक्षा मैं delict अब आरेको üçछे में रही है यहां पे जिल आ रही है यहां पर भी हला रही है तो teens When I came in तीन चेन लूँगी तो एक लाइन में और दो दो चेन वाली कर लेती हूं तो उसके लिए देखिए हम पहले तो तीन चेन लेंगे फिर उसके बाद नेक्स वाली पर हम एक डेबल कुरुशिया लेंगे फिर दो चेन वान टू उसके बाद इस वाले में पॉफ वाले में पॉफ बनाएंगे वान टू थ्री फोर चार की में पॉफ बना रही हूं फिर दो चेन वान टू थ्री जोक्त बनाएंगे लेगे लेखा फिर यह अब बना ली। फिर उसके बाद उसके बाद सें मुझी 2चेन क्योंकि थोडी लूज हो रही है तो मैं इसे लाइन में सेम ऐसे ही बना लूँगी फिर दो डबल क्रोशिया यह इस डबल क्रोशिय के ऊपर दो डबल क्रोशिया जो ली थी दो डबल क्रोशिया फिर दो चेन और फिर वापस से यह पफ बनाएंगे तो यह ऐसे हमारी यह इसके ऊपर से अभी मैं ऐसे ही एक लाइन बना के उसके बाद मैं ये तीन चेन लूँगी उसके बाद ये सही रहेगी तो तीन चेन ले लूँगी आगे ऐसे ही बढ़ाते हुए दो चेन के बाद हमने ये तीन लाइन हमने दो चेन की कर ली थी ये लोग की एक लाइन भी दो चेन की कर ली थी उसके बाद हमने तीन चेन के साथ किया है तो वन टू थी तीन लाइन तीन चेन की बनाई है उसके बाद फिर वन टू थी तीन लाइन हमने चार चेन की की है फिर उसके बाद तीन लाइन पांच चैन की की है, दो लाइन पांच चैन की की है, उसके बाद तीन लाइन छे छे चैन, उसके बाद एक पफ फिर दो चैन, फिर एक पफ फिर छे चैन, उसके बाद ये दो लाश्ट की लाइन जो है येलो वाली, ये हमने साथ साथ चैन की की है, तो अगर इसे ज़्यादा बढ़ी करनी है तो आप इसी में चेन बढ़ाते जाएंगे या आप बीच में डबल क्रोशिया दो के बजाए तीन करते जाएंगे तो भी ये ऐसे से ट्राइंगल सेफ में बढ़ती चली जाएगी आप दोनों तरीके से कर सकते हैं या तो बीच में बड़ क्रोश चया ऊपर डबक्रोश चया बिच में परहाने वाली बीच चयाएंगे आगे में बताऊंगे अ और इसमें मेरी टोटल लाइन होई निसम में 24 लाइन मेरी कंपलीत हुई है जिसने की चे लाइन यह इधर की ये बीच की बनी है पूरी यह जो round बनी है छे line यह 6 line की बनी है उसके बाद जो यह puff वाली line है वो 18 line बनी है तो आप इस according जिसी साब से आपको बड़ा छोटा करना हो आप इतना के बाद भी 5 line के बाद भी आप इंची जितनी बड़ी चाहिए उस इसाब से नापके आप उसके बाद outline दे दो मैंन मैंने बीच में यह पप के बीच में ही लगा लिया है और इसमें अब मैं chain बनाऊंगी तो वन टू टू ट्री ओर फाइट नाइट टेन एलेवन ट्वल्ब ट्वल्ब चेन बनाऊंगी त्वल्ब चेन बनाके उसके बाद इसका बीच वाला जो जहां हमने डबल क्रोशिया लिया है दो डबल क्रोशिया जहां लिये वहां के बीच के पॉइंट पे हम यहां सिंगल क्रोशिया लेके इसे बंग करेंगी फिर हम 12 चेन बनाएंगे बनेंगे फिर इसके बीच के पॉप वाले पॉइंट में हम काय करा हो सिंगल क्रोशिया से बंद करें ये लाइन हम ऐसे ही पुडि कंप्लेट कर लेंगे बाडा-बाडा चेंट से हम हरेकिये पॉइंट पे पहले चले उसके बाद ये बीच वाले यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर डबल क्रोशिया वाला पॉइंट है वहां पर बारा बारा चैंज से हम यह 1 2 3 4 5 6 7 8 सड्सक्राइब चैन और फिर यह हमें इसके बीच वाले इस पर हमने सिंगल क्रोशिया से ऐसे बंद कर लेंगी यह लाइन हम ऐसे ही पूरी कंप्लीट कर लेंगे बारा बारा चैन लेके अब यह लाइन कम्प्रीट हो गई हमारी बारा बारा चेंग की अब इसमें लास्ट वाले में जिसमें हमने स्टार्ट किया था इसी होल में फिर से वापस से लेके सिंगल प्रोशिया ले लेंगे और यहां से यह स्लिप स्टीच लेते हुए छे स्लिप स्टीच लेके छठे चेन के पास हम आ जाएंगे देख तो शर्य शिंगल कुषिया लेंगे लेपीस की स् नहीं लेंगे शिंगल कुषिया लेंगे धीन की चार्घाट वागाँ प्रच छे सिंग्र क्रोशे लेंगे एक्ष्ट थागे को बाद ही हम कट कर दों और इसके बाद यहां से फिर से हम बारा-बारा की चेन ले लेंगे कि यहां से फिर से फिर से यहां से फिर के बीच में हम सिंगल क्रोश्या लेकर ऐसे बंद करने हैं फिर से हम बारा-बारा-बारा चेन ले लेंगे और फिर से इसके बीच में हम सिंगल क्रोश्या से बंद करने हैं तो यह इस तरीके से यह अब यहां तो यह बनेगी हमारी तो यह यह पूरी लाइन हम कमप्लीट कर लेते हैं ऐसे लाइन कम्प्लीट हो गई है हमारी अब यह यह यहां जहां यह लास्ट वाला हमने यह सिंगल सिंगल क्रोशि अगली लाइन कम्प्लीट हो गई है सेटिंग लाइन दी है अपलाइन की अबया हम यह जो ihatने जो शे नम्हें सिंगल क्रोशिया लिया था इसके उपर ल्वादे इसमें अर्षिली पिश्टिस से बंद कर लेंगे और इसके उपर फिर से हम छे सिंगल प्रोशिया लेंगे वन तू त्री तोर पाइब इस तरीके से यह हमारी यह लाइन कंप्लीट हो जाएगी ऐसे हो जाएगी यह लाइन हमारी ऐसे कंप्लीट होगी अब हमें 6 सिंगल प्रोशिया के बाद से 6 चेन लेनी हैं 1 2 3 4 5 6 6 चेन लिया हमने 6 चेन लेके इसके उपर 1 चेन और लेंगे 1 चेन लिया फिर इसके उपर 2 चेन लेंगे 1 2 उसके बाद यह जो 1 2 3 चेन जो यहां से उपर से हो रही है नीचे से 7 चेन उपर से 3 चेन उसी में हमने होल करके पफ बनानी है 1 2 3 3-3 की पफ बना लेंगे, आपको ज्यादा मोटा चाहिए तो आप four या पाइप की भी पफ बना सकते हैं. 1, 2 फिर से दो chain लेंगे, फिर इसी hole में हम slip stitch से बंद कर लेंगे, उसके हाथ फिर से दो chain लेंगे, 1, 2, और फिर से हमें puff बनाने हैं, 1, इसी होल में वापस से तू थ्री की फिर से पॉप बनाएंगे यह बंद करेंगे फिर से दो चेंड लेंगे फिर इसी होल में हम स्लिप इस्टिश से बंद कर लेंगे इसके बाद फिर से इसमें दो चेंड लेंगे वन तू और इसी होल में वापस से हमें फिर से पॉप बनानी है वन तू थ्री की पॉप बना लेंगे फिर बंद करेंगे फिर वन तू दो किये चेंड लेंगे और वापस से इसी में हम स्लिप स्टिश से बंद करेंगे तो यह इ पावर बन जाएगी और इसके बाद हम one two three four five six six chain ले लेंगे six chain लेके next वाली इसके हमने single crochet से बंद कर लेंगे फिर से वापस chain लेंगे one two three four five six seven eight nine nine chain लेके फिर थर्ड वाले पर one two three थर्ड वाले पर हमने पावफ बन आनी है one two और three फिर दो चैनल लेके फिर फिर इसी में सेन यही प्रोसेस हम जैसे इसमें किया है हमने सेन यही प्रोसेस इदर भी करेंगे देखिए flowers जैसे बहुत सुन्दर बनती एक और मैं बना के फिर दिखाते हूं फिर उसके फिर यह दो चैनल लिया फिर इसी में फिर से पॉप बनाई हमें फिर की पॉप बनाई बन किया फिर दो चेंड लिया और इसी में सिलिपी स्टिछ से बन किया फिर दो चेन लिया, one, two, फिर पफ बनाई, one, two, and three की पफ बनाई, फिर बंद किया, फिर दो चेन लिया, one, two, फिर वापस से इसी में, इसलिप इस्टीश से बंद कर दिया, अड़ यही से अब हम छे चेन लेंगे, one, two, three, four, five, six, छे चेन लेके हम, नेक्स वाली इस पे, सिंगल क्रोशिया से जाइंट कर लेंगे, तो यह ऐसे हमारी फ्लावर बन के तियार हो जाएगी, तो ऐसी हम पूरी लाइन कंप्लीट कर लेते हैं, बहुत सुंदर बन के लगती है, तो चली कंप्लीट कर लेते हैं, अब यह लाश्ट लाइन कंप्लीट होने वाली है, लाश्ट फ्लावर है हमारी यह पप बना के तीन, दो चेन ले ली हमने, उसके बाद, यह स्लिपिश्टी से इसे बंद कर लेंगे, और छे चेन लेंगे, one, two, three, four, five, six, छे चेन लेके आए लाश्ट वाली जहां हमें ये छे सिंगल क्रोसया से ये किया था, उसके लाश्ट वाले पे हम स्लिपिश्टीच से इसे बंद कर लेंगे, तो अब ये दागा कीच के हम इसे दागा कट कर लें और इस दागे को फिनिशिंग दे देंगे अंदर से और ये हमारी ऐसे ये लाइन पुरी कंप्लीट हो गए तो पुरी ये हमारी थालपोस बनके त्यार वे चुकी है ये देखिए ये पुरी बनके कंप्लीट हो गई है पुरी बनके ये ऐसी दिखेगी हमारी थालपोस और नजदिक से दिखाती हूँ मैं आपको ये देखिए बिल्कुर नजदिक से ऐसी ये बनके थियार होगी बहुत सुंदर लगती है आप भी बनाए और बना के ट्राइ करे कैसी ये बनेगी तो थेंक यू सो मच